तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं विज्ञान से संबंधित अति महत्यपूर्ण प्रशन जो अक्सर सभी परिछाओं में पूछे जाते हैं ठीक है तो सभी परिछाओं से जो पूछे जाते हैं उसको कलेक्ट करके समें दिया गया है तो किर्पी आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें ठीक है मैं आप से पर फिर कह रहा हूं कि आप इस वीडियो में से आपको दो चार प्रशन आ जाएंगे ठीक है तो आपको फिर से मैं बोल रहा हूं कि आप पूरा वीडियो देख लें और हमारे चानल को अभी सस्क्र SPACIO में किस अमल की 58 होने से थकावड आती है तो कौन सा एकत्रित होने से longest PS proyect में थकावड आती है तो इसका जो उत्तर हो जाएगा लैटी रसач чаusz होता है इसको एक CPU होने से थकावड आती है दूसरा जो प्रष्ण है अंगोर में कौन सा अमले पाया जाता है तो पूछना है अंगोर में कौन सा अमले पाया जाता है तो उसमें है ट्रिक अमले पाया जाता है अंगोर में तीसरा जो प्रशन है यह सर्थ समंदी रोगों का अध्यन कहलाता है तो इसका जो उत्तर हो जाएगा आरगेनोलाजी ठीक है यही अध्यन इसका कहलाता है चार नवर प्रस्ण है मानो सरीर में सबसे लंबी कोश्का कौन सी होती है तो सबसे लंबी कोश्का पूछा है मानो सरीर की तो यह कोश्का होती है उत्तर होगा इसका तंत्रिका कोश्का ठीक है सबसे लंबी कोश्का होती म वानों सरीर की अगलो प्रसंद 25 नंबर दान्त मुखरोप से के भैं होते है कि क्षार उत्र हो जाएगा डेंट्राइंध के दान्त मुखरोप से भण निगा होते हैं हें अगला जो प्रस्ण है किस जंत्रु की आकृती पेर की चैपल के समान होती है amongst पूछ रहा है कौन से जनतु के आक्रिती पैर के चपल समान होती है तो इसका उत्तर होगा पैरा मीसियम जो पैरा मीसियम होता है उसकी जो आक्रिती होती है पैर के चपल के समान होती है पैरा मीसियम की साथ नमर प्रश्न है केचुवे की कितनी आखे होती है तो इसका उत्तर ह एक भी नहीं होती केच्वीए की आंखे ठीक हैं आठ नम्र प्रश्न हैंगांज्र किस Shopify होता ह। ओखक लॉटामिन का समरिधक शरत है तो सम्रेधक शुरत सब्सक्पूचा है किस वितामिन का यह इन पाज़ा तो इससे आपकोश्प वितामिन में प्रोटीन नहीं पाई जाता है कि मानाव का मस्तिस्क लगभा कितने ग्राम का होता है उत्तार हो का 1350 ग्राम का मानव का मस्तिस होता है तो इसका उत्तर हो जह उत्तर हो बश्य एका ना जो जह प्राम का उधारन है किंडुवन का उधारन होते हैं ठीक है अगर यह सब प्रिक्डाय हो रही तो वह किंडवन के उधारन है ठीक है तेरे नमर प्रश्ण है निमने में से कौन सा आहार मानो सरीर में नए उत्तकों की बृद्धी के लिए पोसक तक तुपरदान करता है ठीक है तो इसमें मांगा है ये उत्तर की कौन सा आहार जो है वो मानो सरीर में नए उत्तक की बृद्धी के लिए प्रश्चन है तो यह जो होता है पनीर होता है निमने में से कौन एक उडने वाली छिपकली है इसका जो उत्र होगा डेको उडने वाली छिपकली होती है अगला प्रस्ण है गोशला बनाने वाला एक मात証्याप पूछा गया है गोशला बनाता है स्वलना प्रस्ण है भारत में पाईजाने वाली सबसे बड़ी मच्छली कौण सी है तो इसका जो उत्तर होगा विल सारक होती है वो भायाद में पाये जाने वाली सबसे बड़ी मचली होती है 17 नमर जो प्रशन है दाले किसका एक अच्छा सुरोत होती है जो दाल होता है वो किसका अच्छा सुरोत होता है उससे आपको प्रोटीन सब ज्यादा मिलती है तो इसका जो उत्तर भी होगा, वह होगा प्रोटीन ठीक है, डालो से सब ज़ादा प्रोटीन मिलता है अठारा नमर जो प्रिश다음 है, वह है देशी घी में से सुगंद क्यों आती है तो सुगंद आने के कारण पूचा देशी घी में तो इसका जो उतर हो जाएगा diacetyl के कारण जो होता है देसीगी में सुगन्धाती है ठीक है और 20 नमर जो प्रशन पूचा है इन धनूस में किस रंग का विझ्छेंपढ अधिक होता है तो अब उतार जाते है इसका जो होता है लाल रंग में सबसे अधिक विझ्छेंपढ होता है ठीक है तो इसका जो उत्तर होगा वह लाल रंग 20 नमबर प्रश्न है टेली वीजन का अविश्कार किस ने किया था तो टेली वीजन का अविश्कार किया था इसका उत्तर है जे एल बेर्ड ने टेली वीजन का अविश्कार किया था ठीक है, 21 नमबर प्रशन है, हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है, तो चमकदार हीरा दिखने के कारण जो है, इसका उतर होगा, सामोहिक आंतरिक परावर्तन के कारण, यह हीरा चमकदार दिखाई देता है, ठीक है, सामोहिक आंतरिक परावर्तन के कारण, 22 नमबर प्रशन गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है तो गोबर गैस में जो पाया जाता है यह पूछा है इसमें तो सबसे दिस में मिथेन जो ओती मिथेन गैस गोबर गैस में पाया जाती है सबसे ठीक है तेश नंबर प्रस्न है दूद की सुधता का मापन किस यंद्र से कि पूचा है तो दूद की सुधता का मापन होता है वकिस यह अधर से किया जाता उसके बार पूचा है तो यह इसका उतर होगा लेक्ट्रो मीटर से दूद की सुधता मापा जाता है 24 नवा प्रश्ण है पिर्तिवी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला धातु तत तो कौन सा है तो पिर्तिवी में सबसे ज़्यादा पाया जाते है पिर्तिवी में वह है अलूमेनियम ठीक है सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है यह थात अलूमेनियम 25 नवर प्रशन है, मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है ठीक है, मोती किस पदार्थ का बना होता है मुख्य रूप से यह पूचायतिस में इसका उतर हो जाएगा, कैल्सियम कार्बोनेट का बना होता है मोती, ठीक है, 26 नमार प्रश्चनल, मानो शरीर में सबसे अधिक मातरा में कौन सतत्व पाय जाता है, तो मानो शरीर में सबसे अधिक मातरा में कौन सतत्व पाय जाता है, वह है आकसीजन, सबसे अधिक मातरा में पाय जाता है, 27 नमार प्रश्चनल, किस प्रकार के, उत्तक सर तो इसका उत्तर है यह कुट्ता जो सबसे पहले मनुष्य ने पालतु जानवर के रूब में प्रयोग किया था ठीक है उन्तिस नमर्प्रस्ण है किस वैग्यानिक ने सरपर्थम बर्क के दो तुकोडों को आपस में पिघल लाकर घिसका पिघला दिया था ठीक है तो इसमें जो होगा वह है डेवी ठीक है डेवी ने अगला जो है उत्तर प्रयाश्ण सबसे अधिक तीवरता कि ध्वानी कौन उत्पन करता है ठीक है तो यह जो करता है वह बाग सबसे अधिक तीवरता कि ध्वानी उत्पन करता है बाग 31 प्रशन है जब ध्वनी तरंग चलती है तो वे अपने साथ ले जाती है तो क्या ले जाती है ये पूछा है जब ध्वनी तरंग चलती है तो ये उर्जा अपने साथ ले जाती है ध्वनी तरंग ठीक है जब वो चलती है तो उसके साथ उर्जा काफी मात्रा में भी दिमान रहता है 22 नमर प्रश्ण है 22 सूर ग्राण के समय सूर का कौन सा भाग दिखाई देता है इसका जो उत्तर है यह क्रीट जो सूर ग्राण के समय दिखाई देता है ठीक है सूर की किरण में कितने रंग होते हैं तो इसमें जो पूचा है सूर की किरण जो रंग है वह सात रंग है ठीक है तो इसका उत्तर हो जाएगा वह सात रंग पैसे सिर्का को लैटर्टिं भासा में क्या आजाता है तो इसका ऊतर होगा ईसल जाएबयों चयो तो अशीड़ीग की आफलग छावल यह तौफून हो से जग के ड्र से द्वंवा इसका प्रयोग किया जाता है तो चैनल calculate जो हो है मैं गन्य में लालłem कि ऐसा कारां उत्तपण होता है फ्यास का उत्तपतों होता है She काफी पाउडर के साथ मिला जाने वाला चिकोरी चूल प्राप्त होता है तो यह कहां से प्राप्त होता है यह जड़ो से प्राप्त होता है चिकोरी चूल जो काफी पाउडर मिला जाता है ठीक है काफी पाउडर में क्या मिला जाता है उसको भी आप जान लीजिए वह है चिक में सीखा तो बहुत बहुत धन्वाद दोस्तों कि वीडियो पसंद आया तो मैं चल्म को सस्क्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें धन्यवाद